Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग अपना नया लेक्चर pharmaceutics का चैप्टर नंबर फोर और इसका लेक्चर नंबर वन, जहां पे हम लोग पढ़ने वाले हैं यूनिट ऑपरेशंस। क्या होते हैं ये यूनिट ऑपरेशंस, ठीक है ना। स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो आओ समझते हैं अपना यूनिट ऑपरेशन। तो यूनिट ऑपरेशन को समझने से पहले एक टर्म और समझनी होगी हमें, यूनिट प्रोसेस। दो टर्म इसमें आती हैं, यूनिट प्रोसेस और unit operation, ठीक है ना। तो यूनिट प्रोसेस क्या है? यूनिट प्रोसेस होता है जब भी हम कोई प्रोसेस करते हैं और उसमें कोई केमिकल चेंज आ जाए, वेरी सिंपल, कोई केमिकल चेंज आ जाए, यानी कि हम कह सकते हैं सिंपली कोई जब केमिकल रिएक्शंस होती हैं, क्या होती हैं? केमिकल रिएक्शंस होने की वजह से, जाहिर सी बात है केमिकल चेंज कब आएगा? जब कोई केमिकल रिएक्शन होगी। केमिकल रिएक्शन होगी तो केमिकल चेंज आएगा और उसको हम लोग क्या बोलते हैं? यूनिट प्रोसेस। ये अपने कोर्स में नहीं है, लेकिन समझना जरूरी था कि unit operation और यूनिट प्रोसेस में डिफरेंस होता है। तो कह रहा है process that involve making chemical change. Process जहां इन्वॉल्व होते हैं क्या? Chemical change to material as a result of chemical reaction, जहां पर किसी मटेरियल में केमिकल चेंजेस आ जाए because of chemical reactions. Unit process are also referred to as chemical conversion. हम इसको केमिकल कन्वर्जन भी कह सकते हैं। कोई दो चीजों को रिएक्ट करा दिया, कोई नया केमिकल बन गया तो केमिकल कन्वर्जन कहलाते हैं। अब हम देख सकते हैं जितने भी हमारे पास होते हैं एग्जांपल में क्या है, केमिकल रिएक्शंस है, बायोकेमिकल प्रोसेस है, नाइट्रेशन, ऑक्सीडेशन, सल्फोनेशन, टाइट्रे, मतलब ठीक है, नाइट्रेशन हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया, फ्लोरिनेशन हो गया, मतलब जहां कहीं पे भी केमिकल रिएक्शंस है, यानी कि हमारे हम लोगों ने जहां कहीं पे भी अपना केमिकल प्रोसेस पढ़ते हैं या होती है, वो सब किसके अंदर आता है? यूनिट प्रोसेस के अंदर। क्लियर है? अब आते हैं unit operation, ये अपना आज का टॉपिक है, ठीक है ना। यानी कि फिजिकल चेंज। फिजिकल चेंज का मतलब क्या है? तुमने कोई पाउडर था, गीला था, पानी उड़ा दिया, तो पहले गीला गीला था, अब बिल्कुल सूख के पाउडर हो गया, फिजिकल चेंज आ गया, ठीक है ना। कोई चीज बड़ी टुकड़ों में थी, तोड़ तोड़ के छोटा कर दिया, उसे पाउडर में बदल दिया। तो पहले एक चट्टान नुमा टाइप का था, पत्थर टाइप का था, पीस पीस के चूरा बना लिया, पाउडर फॉर्म में आ गया। तो जब भी फिजिकल चेंज करेंगे हम, है ना, इसका उसको हम लोग क्या कहते हैं? यूनिट ऑपरेशंस कहते हैं। तो फिजिकल चेंजेस हम लोग कई तरीके से करते हैं। फिजिकल चेंज मैंने क्या बताया, छोटा सा मैंने एक चीज बताया कि एक बड़ा सा पत्थर था, इसको हम लोगों ने पीस लिया, अब पाउडर कर लिया हमने इसको, है ना, एक स्टोन और ये क्या है, उसी का पाउडर, ठीक है ना। दूसरी चीज क्या हो सकता है, मान लो ये बीकर है, इसके अंदर पानी वानी है, हमने इसको क्या करवा दिया, एवोपरेट करा दिया, एवेपोरेट करा दिया। इसके बाद हमको क्या मिल गया, इसके अंदर केवल सूखा सूखा पाउडर मिल गया, अब पानी उड़ गया, ठीक है। ये भी क्या थी हमारे पास, unit operation था। या हमने क्या किया, हमारे पास एक कोई मान लो है, इसके अंदर तीन चार तरह के पार्टिकल्स हैं, छोटे बड़े बड़े छोटे, हमने छान करके सबको अलग अलग कर लिया, तो फिजिकल चेंजेस आ गए। पहले इसके अंदर बहुत अलग अलग शेप साइज के थे, छानने के बाद हमारे पास एक ही शेप साइज के मिल गए, ठीक है ना। तो ये सब किसकी कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं, unit operations के अंदर आ जाते हैं, जहां पर हम लोग केवल क्या कर रहे हैं, फिजिकल चेंजेस, किसी भी टाइप का फिजिकल चेंज आएगा उसको हम लोग unit operation कहते हैं। तो कह रहा है process that involve only physical changes, very simple, जहां केवल और केवल फिजिकल चेंज आएंगे to materials is termed as unit operation. किसी मटेरियल में जब फिजिकल चेंजेस आते हैं, ठीक है ना, गीला कर दो, सुखा दो, तोड़ लो, कुछ भी कर लो, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, unit operation कहते हैं। जैसे कि मैकेनिकल सेपरेशन, सेपरेशन मतलब छन्नी छान करके हम लोग अलग अलग कर ले रहे हैं, ये भी क्या है, unit operation है। फ्लूइड मैकेनिक्स, फिजिक्स में जब हम लोग पढ़ते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स, वो पूरा इसके अंदर क्या आता है, मैकेनिकल, सॉरी unit operation के अंदर आता है। प्रोसेस हीट ट्रांसफर, हमने क्या किया, एक मटेरियल के अंदर से हीट निकल के बाहर आ गई, ठीक है ना, वो भी किस कैटेगरी में आ जाएगा, unit operation में आ जाएगा। अब क्लासिफिकेशन ऑफ unit operation, अगर unit operation को हम क्लासिफाई करें तो देखो चार कैटेगरी में हम इसे क्लासिफाई कर सकते हैं। पहला है material handling, transportation, fluid flow process, यानी कि कहीं पर पंपिंग हो रही है, कंप्रेस कर रहे हैं, पहले ऐसे फैला फैला था, कंप्रेस कर दिया तो उसका फिजिकल चेंजेस आ गए। फ्लूइडाइजेशन, पहले सॉलिड था उसे फ्लूइड लिक्विड फॉर्म में कर लिया हमने, तो ये क्या हो गया, एक कैटेगरी ये आ गई। दूसरा है मैकेनिकल unit operation, जिसके अंदर size reduction हमारे टॉपिक में है, हम पढ़ेंगे इसे किस तरह से हम तोड़ करके बड़े पीसेस को छोटा करते हैं, पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। साइज इनलार्जमेंट, ऐसा भी होता है कि हम छोटे छोटे पाउडर पीस को जोड़ करके बड़ा पीस बनाते हैं। मिक्सिंग, एजिटेशन, ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग मतलब मिक्स, एक तरह से मिक्सिंग और ब्लेंडिंग एक ही चीज हो गई है, ठीक है। मास ट्रांसफर, एवोपरेशन, अगर एवोपरेट हो रहा है, डिस्टिलेशन है ना, डिस्टिल कर रहे हैं तो नीचे का मेटल अलग रह जाएगा, पानी उड़ उड़ के अलग हो जाता है। एब्जॉर्प्शन, एक्सट्रैक्शन, लीचिंग या एक्सट्रैक्शन भी अपने कोर्स में है। तो ये सब किसके अंदर आता है, unit operation. इसीलिए ये पूरा टॉपिक हमारा क्या है, unit operation का नाम रखा गया है, ठीक है, इस चैप्टर का। और इसके अंदर हम अलग-अलग कैटेगरी में चीजें पढ़ेंगे। हीट ट्रांसफर, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। क्या होता है कंडक्शन, जब किसी चीज को छुओ और छूने की वजह से हीट इधर से इधर जा रही है। कन्वेक्शन क्या होता है, इसमें मटेरियल मूव करते हैं, है ना, पानी जो होता है नीचे का पानी गर्म होता है, उठ के ऊपर आ जाता है, साइड का ठंडा पानी नीचे जाता है। बॉइलिंग प्रोसेस पढ़ा है फिजिक्स, यहां पे थोड़ी सी फिजिक्स भी लगेगी अगर थोड़ी बहुत याद हो तो, इस चैप्टर में थोड़ी फिजिक्स अप्लाई होगी, ठीक है ना। और रेडिएशन, सूरज से किरणें आती हैं, ठीक है, वो भी क्या है, फिजिकल प्रोसेस के अंदर आता है, unit operation के अंदर आ जाएगा। जब उस रेडिएशन, रेडिएशन का यूज करके हम कोई काम करेंगे। बात समझ में आ रही है? तो ये सिर्फ एक इंट्रो था कि ये सब चीजें होती हैं। अच्छा, इंट्रो का मतलब क्या है यहाँ पे, बेसिकली इंट्रो बताने का मतलब बेटा कि unit operation अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, ठीक है। और मैं हमेशा कहता हूं कि हमको हमेशा किस पे फोकस करना है, सिलेबस पर। और d pharm का जो सिलेबस है वो सिलेक्टेड है। अब unit operation के अंदर बहुत सारी चीजें, अब सब मत पढ़ने लग जाना, जो चीज बोली गई है केवल वहीं तक सीमित रखा। उन चीजों में भी क्या बोला गया, वर्किंग बोली गई है, ठीक है, कंस्ट्रक्शन बोला गया है, एप्लीकेशन बोली गई है, वही पढ़ना है। एक्स्ट्रा चीजें लेकर के नहीं बैठ जाना कि एक चीज है उसका सब लेके बैठ जाओ, डिटेल में घुस जाओ, ऐसा नहीं करना, ठीक है ना, नहीं तो चक्कर में पड़ोगे। नेक्स्ट, अब size reduction, सबसे पहला जो हमारे पास हेडिंग है यहां पर क्या है, size reduction को लेकर के है। तो देखो डेफिनेशन, तो मैंने कहा हर एक चीज की डेफिनेशन तो आनी ही चाहिए, डिफाइन करने को आ जाएगा तो कहेंगे यह एक unit operation है, it is a unit operation in which, जिसमें reduction of material to coarse particle, जिसमें हम पार्टिकल को तोड़ करके साइज छोटा करते हैं, टू कोर्स, कोर्स मतलब थोड़े से जैसे रेत, रेतनुमा कह लो, और टू फाइन पाउडर, या तो रेतनुमा जो रेत टाइप के रहेंगे, रेत है ना, सैंड, उसे हम कहते हैं कोर्स। और फाइन कभी छुआ है पाउडर, पाउडर मतलब हम लोग जो पाउडर डालते हैं ना अपने शरीर पे, कितना फाइन होता है, एकदम महीन होता है, वो फाइन आ गया। Before formulate into suitable dosage form, ठीक है, डोजेस फॉर्म में कन्वर्ट करने से पहले जब हम किसी का साइज छोटा करते हैं, कोर्स में लेके आए या वेरी फाइन तोड़ें, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, size reduction कहते हैं। और यह एक unit operation है। खत्म कहानी। आगे आते हैं ऑब्जेक्टिव, पर्पस क्या, क्यों छोटा कर रहे हैं हम लोग, तो समझे। अच्छा, ये जो ऑब्जेक्टिव हम यहां करेंगे ना, तो जनरली क्या है, इसमें दो ही हमारे पास है, ball mill और hammer mill, तो ये ऑब्जेक्टिव वहां पे भी लिख सकते हैं हम लोग। ऑब्जेक्टिव क्या है, it increases the surface area, very important, ये वन मार्क्स क्वेश्चन में भी आएगा, है ना, सरफेस एरिया। जैसे कि मैं तुमसे बोलूं, आ, कोई चीज है मेरे पास यहां पर नहीं है, कोई बात नहीं, चलो समझाता हूं। मान लो मेरे पास एक पार्टिकल ये है, अभी इसके कितने सरफेस है अगर मैं तुमसे बोलूं तो इसके सरफेस एक ये रहा, एक दो, एक नीचे वाला तीन, एक ये चार, एक इधर वाला पांच और उधर वाला पीछे वाला इसके छह। समझ में आ रही बात? अब जब मैं इसको तोड़ दूंगा, सपोज मैंने इसको बीच में से तोड़ा, मैंने इसे बीच में से तोड़ा, जब मैं इसको ऐसे तोड़ूंगा तो एक सरफेस ये और एक सरफेस ये भी आ गए, तो दो नए सरफेस क्रिएट हो गए। तो पहले सिर्फ छह सरफेस थे, अब ये दो नए सरफेस भी आ गए। जितना छोटा करते चले जाएंगे उतने नए सरफेस क्रिएट होते चले जाएंगे, यानी कि टोटल सरफेस एरिया। यही चीज है, इसको जब मैं छोटे छोटे पार्टिकल में तोड़ दूंगा तो बहुत सारे सरफेस हो जाएंगे। पहले इतना बड़ा पार्टिकल था, केवल छह सरफेस थे, अब बहुत सारे सरफेस हो गए, तो सरफेस एरिया इंक्रीज कर गया। बात समझ में आ रही ना? जैसे मैंने इसको तोड़ा, फिर मैं इसको ऐसे तोड़ूंगा, फिर ये दो सरफेस और क्रिएट हो जाएंगे। तो जितने ज्यादा सरफेस होंगे तो उसमें क्या होता है, उतनी जगह से पानी जाके टच करेगा, तो सॉल्युबिलिटी वगैरह जो है या और चीजें हैं उनमें क्या होती है, आसानी होती है एब्जॉर्प्शन वगैरह में।
ठीक है ना, ये तो पता ही होगा। एक जैसे कि चीनी है, चीनी को सीधा पानी में डालो और चीनी को पीस के डालो तो पीसी हुई चीनी जल्दी डिजॉल्व हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो उसका सरफेस एरिया बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, तो ये पक्का याद रखेंगे, सरफेस एरिया को इंक्रीज कर देता है। It increases surface area of particle, hence increases rate of dissolution. Dissolution मतलब घुलना, जब इसको हम खोलते हैं तो उसका रेट बढ़ जाता है, ठीक है, बहुत जल्दी से घुलेगा ये। एंड एब्जॉर्प्शन, बहुत जल्दी से एब्जॉर्ब होगा। एंड बायोअवेलेबिलिटी, बायोअवेलेबिलिटी पढ़ चुके हैं हम लोग, क्या होता है, ठीक है ना, कितनी हमारी बॉडी में कितनी जल्दी आएगा ये, ठीक है ना, कितनी देर तक रहेगा ये, तो उसकी जो बायोअवेलेबिलिटी है वो भी क्या करती है, इंक्रीज कर जाती है। देयरफॉर इंक्रीजेस थेराप्यूटिक एफिकेसी। तो अल्टीमेटली क्या है, हमको थेराप्यूटिक एफिकेसी को इंक्रीज करना है। इट फैसिलिटेट मिक्सिंग, ये मिक्सिंग में हेल्प करता है। जितना ज्यादा पतला होगा, जैसे मैंने बताया अभी, चीनी दानेदार लो और चीनी बुरादा वाली ले लो, एकदम महीन पिसी हुई, तो पिसी हुई चीनी जल्दी घुल जाती है, या पिसी हुई चीनी और नमक को मिलाओगे तो जल्दी मिल जाएगा। वहीं पे अगर क्या होगा, एक दानेदार चीनी और नमक को मिलाओगे तो जल्दी नहीं मिलेगा। तो मिक्सिंग सूखने में भी आसानी होती है भाई, पाउडर जल्दी सूखता है। मिलिंग, ड्राइंग, ठीक है, it facilitate mixing and drying by milling. Milling मतलब होता है पिसाई, जब मिल पड़ेंगे ना अभी हम लोग, एक वर्ड आ रहा है जो अभी हम लोग, है ना, ball mill ये सब आने वाला है। तो मिलिंग का मतलब क्या होता है, पिसाई, कोई चीज पीसना, ठीक है ना, हिंदी में क्या बोलते हैं, पिसाई। तो मिल मतलब पीसना, बाय इंक्रीज सरफेस एरिया, ठीक है ना। तो it facilitate mixing and drying by milling. जब मिलिंग पिसाई वाली चीज में हम इसे डाल देते हैं तो ये इसका मिक्सिंग और सूखना आसान हो जाता है, और क्यों, सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है। इन ऑप्थेल्मिक एरोसोल जो आंखों में डालते हैं, एरोसोल जो होते हैं, ठीक है, या इनहेलेशनल जो उसको हम ऐसे पंप लेकर लेते हैं, ठीक है, या पेरेंटल प्रिपरेशन जिसको हम इंजेक्शन के थ्रू लेते हैं, where control particle size is required, जहां पर पार्टिकल का साइज कंट्रोल होना चाहिए, उतना ही चाहिए, उससे ज्यादा नहीं चाहिए, क्योंकि वो नसों के अंदर जाएगा, इनहेल करेंगे, है ना। Which facilitated by size reduction, ठीक है, नेक्स्ट लाइन आ गया, which facilitated by size reduction. तो ये चीज हमें समझनी है कि इसके ऑब्जेक्टिव क्या है। तो ऑब्जेक्टिव क्या कर सकते हैं, देखो सीधी सी बात क्या रखना है, सरफेस एरिया इंक्रीज। अल्टीमेटली इसको समझो, अल्टीमेटली size reduction करता क्या है, इट इंक्रीजेस सरफेस एरिया। अब जब सरफेस एरिया इंक्रीज कर गया, उसकी वजह से एब्जॉर्प्शन, बायोअवेलेबिलिटी, थेरेपेटिक एफिकेसी, ठीक है ना, देन उसके बाद, अ, मिक्सिंग, ड्राइंग, देन उसके बाद ये इनहेलेशनल, ऑप्थेल्मिक, हर जगह क्या है इसका हमें फायदा मिलता है। तो केवल सरफेस एरिया बड़ा होने के बढ़ जाने की वजह से ये सब जगह में इसका क्या होता है, हमको हेल्प मिलती है। आगे आते हैं, फैक्टर अफेक्टिंग size reduction. कौन कौन से फैक्टर हैं जब हम साइज को तोड़ेंगे तो वो अफेक्ट होगा। तो हार्डनेस, कोई चीज कितनी हार्ड है, ऑब्वियसली बात है, बच्चा ही बता देगा, जो चीज जितनी हार्ड होगी उतना मुश्किल से टूटेगी। Harder the material difficult to reduce its size. Toughness, अब हार्डनेस और टफनेस, ठीक है ना, ठीक है। Soft but tough material, soft but tough, जैसे कि हम कह रहे हैं प्लास्टिक आजकल आती है, सॉफ्ट होती है बट टफ, टूटती नहीं है जल्दी। एक होती है हार्ड, हार्ड हो गया ठोस से, कितना ज्यादा ठोस है। एक होता है टफ, जैसे कि पॉलिथीन की बात कर लें तो पॉलिथीन बड़ी मुलायम है, लेकिन खींचो तो जल्दी से फटती नहीं है, है ना, ताकत लगानी पड़ती है। तो ये है टफनेस कि कोई चीज कितनी टफ है, ठीक है। हार्ड से हो गया यहां पर एक तरह से कोई चीज कितनी रिजिड है। Soft but tough material creates problem in size reduction and its toughness is reduced by decrease temperature, है ना। टेम्परेचर जितना डिक्रीज करेंगे तो वो हार्ड होती चली जाती है, ठीक है ना। जैसे कि जमा दो किसी चीज को तो हार्ड हो जाएगी, फिर ब्रिटल हो जाती है, तोड़ लेंगे उसे आराम से। स्टिकनेस, अगर कोई चीज चिपचिपी है तो भी उसे दिक्कत है। Gums and resinous substance cause problem in size reduction, ठीक है, ये भी दिक्कत करते हैं। Then moisture content, moisture content होगा तो कोई चीज क्या हो जाएगी, गीली गीली सी हो जाएगी। तो moisture content less than 5% moisture suitable होता है for dry grinding and more than 50% for wet grinding. अगर गीले को तोड़ना है तो 50% ज्यादा और सूखे को तोड़ना है तो 5% से कम उसके अंदर का मॉइस्चर होना चाहिए। बात समझ में आ रही है? बड़ा बेसिक सी चीजें हैं, ये तो हम लोग अपने घरों में भी इस्तेमाल करते हैं। एक तरह से कहीं ना कहीं ये जो हम तोड़ रहे हैं इसको तुम कंपेयर कर सकते हो अपने घरों में जो तुम मिक्सी, मिक्सी चलाते हो, है ना, वहां से कंपेयर कर सकते हो। अब क्या-क्या तरीके हैं, मैकेनिज्म क्या-क्या है, तो कटर मिल होता है हमारे पास, रोलर मिल होता है, hammer mill जो कि हम पढ़ेंगे, ठीक है, ball mill ये भी पढ़ेंगे। मेथड और प्रिंसिपल, ये वन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है, तो ध्यान देंगे इस चीज का। कटर मिल कटिंग करता है, रोलर मिल कंप्रेस है ना, चिपका देगा रोलर। hammer mill इंपैक्ट, हथौड़े की तरह धम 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 मारेगा, तोड़ेगा। कोलाइड मिल और रोलर मिल, इसमें क्या चीजें चलती हैं तो एट्रिशन होता है, घर्षण होता है। क्या होता है? घर्षण, रगड़ लगती है, ऐसे ऐसे नहीं, चक्की चलती है, रगड़ लगती है। जो ball mill होगा इसमें दोनों होता है, इंपैक्ट भी होता है और एट्रिशन भी होता है, घर्षण भी होता है। समझेंगे अभी, ball mill को डिटेल में लेंगे। अप्रोक्स पार्टिकल साइज हमारे पास ये होते हैं उसके, ठीक है। तो सीधी सी बात यह है, यहाँ पे तुम्हें एक चीज क्या देना ना, रोलर मिल, ये, सॉरी hammer mill, ये अपने कोर्स में है। इसका प्रिंसिपल क्या है? इंपैक्ट, ठोकता है धम धम धम। ball mill, इसका इंपैक्ट और एट्रिशन, इसमें बॉल ऐसी गिरती भी है तो धम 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 मार रहा है, और बॉल एक के ऊपर एक चलती भी है इस तरीके से, तो घर्षण भी होता है। दोनों चीजें होती हैं, इंपैक्ट और एट्रिशन। क्लियर है बातें? अब आते हैं इसको और डिटेल में ले लेंगे हम लोग। हम्म, साइड, अच्छा इक्विपमेंट की बात वही थोड़ा सा आगे, इसको थोड़ा सा और देख लें। तो यहाँ पे तुम चाहो तो इसको <clears throat> मेन तुम्हें क्या याद रखना है, hammer mill, impact, product size, ठीक है, जो प्रोडक्ट यहाँ से निकलता है फाइनली पिस करके, उसका साइज 0.5 से 0.01 सेंटीमीटर रहता है, ठीक है, लगभग ऑल टाइप मटेरियल के लिए इस्तेमाल होता है, not used for abrasive. Abrasive होते हैं जो छील छाल देंगे, मतलब जिसके अंदर इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा, इक्विपमेंट हमारा खराब हो सकता है। Then ball mill, impact and attrition, जब अल्टीमेटली इसके अंदर से प्रोडक्ट निकलेगा उसका साइज क्या रहेगा, 0.01 सेंटीमीटर, बहुत छोटा हो जाता है। Soft fibrous material and serial grinding, ठीक है, हार्ड एंड एब्रेसिव, जो बहुत ज्यादा हार्ड है या एब्रेसिव है उनका इस्तेमाल इसके अंदर हम लोग नहीं करते हैं। तो ये दो यहां से याद कर लोगे, ठीक है। आगे आते हैं, अब देखो, अब आते हैं हम लोग hammer mill. हैमर मतलब कोई चीज जब टकराती है, तो hammer mill, मिलिंग का मतलब क्या है, पिसाई हो रही है। क्या हो रही है यहां पर, पिसाई, है ना, पीसते हैं ना हम लोग कोई चीज, तो पिसाई हो रही है। तो इसका प्रिंसिपल क्या है, प्रिंसिपल अब <clears throat> जैसे तुमको पता है क्या इंपैक्ट होता है। अब यहां पे पूरी लाइन लिखी है मैंने, the hammer mill operates on the principle of impact. टकराव हो किस किस के बीच में रहा है, between rapidly moving hammers mounted on rotor and powder. Powder ऐसे गिर रहा होता है, ठीक है, ये पाउडर आ रहा है और ये हैमर घूम के आ रहा है यहां से, ऐसे है ठक ठक ठक, ये ऊपर से आ रहा है, ये इसको मार रहा है, ये ऊपर से आ रहा है, ये इसको मार रहा है ना, ऐसे चल चल के आ रहा है। देखो अभी देखते हैं, ठीक है, बच्चे लोग कह रहे हैं सर क्या कर रहे हो ये, चलो आओ देखते हैं। कंस्ट्रक्शन में देख लो थोड़ा सा, ये जो समझाने के लिए, देखो आप समझ लो, सिंपल समझने के लिए क्या है कि ऊपर ऐसे मुंह खुला हुआ रहेगा, इसके अंदर ये बड़े-बड़े पार्टिकल्स हमारे पास आ रहे हैं, ठीक है, ये बड़े-बड़े पार्टिकल्स ये आ रहे हैं इसके अंदर। ये हैमर रोलर है ना, ये गोल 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 घूम रहा है, ये, ये जैसे ही आता है इसके अंदर तो ये इसको टक्कर मारते हैं, ठीक है, टक्कर मारेंगे फिर ये उसको उठा के ऊपर ले जाएगा, फिर टक्कर मारेंगे, जैसे टक्कर मारते रहते जो यहाँ पे गिर गए उनको भी टक्कर लगती रहेगी, जो ऊपर से आ रहे हैं उनको भी टक्कर लगती रहती है। फिर ये होती है छलनी, जिसे हम लोग स्क्रीन भी कहते हैं, जिसे हम लोग स्क्रीन बोल लो, है ना, या एक तरह के सीव बोल लो। सीव की हिंदी एस आई ई वी होता है। सीव मतलब होता है छलनी, जैसे चाय छानने वाली, आटा छानने वाली, इसी को स्क्रीन बोल लेते हैं। इसके जो छेद होते हैं ये वाले, जब ये टूट टूट के इस छेद के बराबर का साइज आ जाता है तो फाइनली मेरा प्रोडक्ट जो है ये नीचे की तरफ निकल के आ जाता है ना। जब ये टूट टूट के इतने महीन हो जाए कि छेद से निकलने लायक हो जाए, फिर ये इस छेद से निकल निकल के बाहर आते रहते हैं और इस तरह चलता रहता है, ऊपर से गिरता रहता है, ठीक है। अच्छा, ये समझाने के लिए थोड़ा कलर डायग्राम लिया था मैंने, इसको, इसको अभी छोड़ देना, ठीक है, ये आप मत करना। सिंपल तुमको समझा, जो अगर एग्जाम में आता है तब तुम लोग क्या डायग्राम बनाओगे, या तो ये वाला बना लो या ये वाला बना लो, सिंपल रखना है डायग्राम अपना, है ना, कष्ट आता है डायग्राम।
फीड आ रहा है, ये बना दोगे, सबसे सिंपल ये, ऊपर से फीड डाल रहे हो, ये हैमर है, हैमर आके टकरा रहा है, नीचे ये जाली लगी हुई है जिसको हम स्क्रीन बोल देते हैं, और जब जाली के साइज के छोटा या उसके बराबर का साइज हो जाता है तो निकल निकल के प्रोडक्ट हमारा नीचे आ जाता है। क्लियर, समझ में आ गया, खत्म। अब इसी को लिख देना तुमको, क्या है, hammer mill can be horizontal और वर्टिकल। अच्छा ये कैसी है, ये ऐसी लगी हुई है ना, ये ऐसी ऐसी चल रही है, ठीक है, और ऐसी ऐसी भी चल सकती है, ऐसे ऐसे चल सकती है, हैमर ऐसे ऐसे चलेंगे या ऐसे ऐसे चलेंगे, तो ये वर्टिकल हो गया और ये हॉरिजॉन्टल हो गया, ठीक है, ज्यादातर हॉरिजॉन्टल रहता है। नेक्स्ट, अब इसका हम लोग क्या कर रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे थे, ठीक है ना। तो कंस्ट्रक्शन में क्या है, it is usually made up of stainless steel, किसके बनी होती है, तो इंपॉर्टेंट है, स्टेनलेस स्टील का बना हुआ होता है ये, which impact surfaces with impact surfaces made up of extremely resisting material. जो इसका इंपैक्ट सरफेस होता है, पूरी तो स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है, जो चीज आगे केमिकल को तोड़ेगी, जो इंपैक्ट मटेरियल है वो हाईली रेजिस्टिंग मटेरियल, मतलब जल्दी से किसी के साथ रिएक्ट नहीं करेगी। Stainless steel hammers are sufficient for pharmaceutical purpose. Stainless steel के बने हुए हैमर पर्याप्त होते हैं हमारे फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन के लिए। The hammers may have several shape, hammer के कई सारे शेप हो सकते हैं। The blade of hammer can be flat, चपटा हो सकता है ऐसे मारने के लिए, और शार्प या ऐसे नोकदार हो सकता है तोड़ने के लिए, ठीक है। और बोथ ऑन ईच साइड, ऐसा हो सकता है कि एक तरफ चपटा हो, ठीक है, और एक तरफ ऐसे नोकीला, तो ऐसे चलेगा, तो इस तरफ क्या रहेगा, ऐसे इंपैक्ट करेगा, ठीक है, तो इस तरफ चपटा इंपैक्ट करेगा, एक तरफ पतला होगा, तो दोनों तरफ से इंपैक्ट करेगा ये। The unit is enclosed with a chamber containing removable screen. ये पूरी यूनिट एक ऐसे चैम्बर के अंदर रहती है जहां पे हम लोग ये जो स्क्रीन होती है इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। ये जो स्क्रीन लगी हुई है, है ना, हमें जिस साइज का पार्टिकल चाहिए वो वाली स्क्रीन यहां लगा देंगे। बात समझ में आया? स्क्रीन वर्ड जब भी आएगा तो मतलब छलनी। क्लियर? तो कह रहा था unit is enclosed with a chamber containing removable screen through which the material passes, इससे मेटल गिरेगा। Screens are prepared using metal sheet, metal की बनी हुई होती है, of varying thickness with perforated holes and slots, है ना। इसके अंदर अलग अलग टाइप के छेद वाले होती हैं, ये जो साइज हमको चाहिए होता है वो हम लगा लेते हैं, उसके हिसाब से चीजें उसमें निकल के बाहर आती हैं। वर्किंग वेरी सिंपल, आप लिख सकते हो आराम से। The hammers are allowed to be continuous motion, 8000 to 15,000 revolution per minute, बहुत ज्यादा रिवोल्यूशन है ये, ठीक है ना, 8000 बहुत तेज चल रहा है ये, ठीक है ना, एक मिनट के अंदर। द फीड, फीड मतलब जो मटेरियल ऊपर से डाल रहे हैं, खाना इसको दे रहे हैं, is placed into hopper, hopper किसे कहते हैं, जो ऊपर ऐसे बना हुआ कुप्पी टाइप जिसके अंदर हम डालेंगे, विच फ्लोज वर्टिकली डाउन, फिर वो नीचे आ रहा है, and then horizontal while hammers are in continuous motion, ठीक है, पहले ऐसे आता है फिर ये ऐसे आता है, समझो बात को।
देखो ये ऐसा होता है, पहले ऊपर आया फिर ये हॉरिजॉन्टल, ठीक है ना, तो ऐसे आता है फिर ये हॉरिजॉन्टल हो जाता है, यानी कि पहले फीड ऐसे आया और फिर ये ऐसे हो गया, हॉरिजॉन्टल हो गया ये। क्लियर है? ठीक है। The rotating hammers beat the material, rotating hammer, जो रोटेट करता हुआ हैमर है वो बीट करेगा, पीटेगा मटेरियल को टू यील्ड स्मॉलर पार्टिकल, जिससे कि स्मॉलर पार्टिकल बने। Then this particle passes through, फिर उसके बाद जो छोटा पार्टिकल हो गया वो पास करेगा थ्रू द स्क्रीन, स्क्रीन से छनता हुआ नीचे आएगा and collection in the receiver, final नीचे एक बर्तन रखा रहता है उसके अंदर कलेक्ट होता रहता है। Due to tangential exit the size of the particle is considerably smaller than the aperture of the screen. Tangential exit अब है क्या, मैं बताता हूं, देखो बात को समझो, ये एक बात आ सकती है, जैसे कि ये लगातार ये छलनी लगी हुई है हमारे पास, ठीक है, तो मान लेते हैं थोड़ी सी थिकनेस कर लेते हैं इसकी, और मैं यहां पर इसका साइज थोड़ा सा छोटा करता हूं, ठीक है। अब यहां पर क्या है हमारे पास, समझते जाना, टेंजेंट, ये जो पॉइंट समझा टेंजेंशियल, इस तरह से बना के दिखा दोगे। अब ये इस तरह से मान लो घूम रहा है ये, तो जो पार्टिकल है ना, जो भी पार्टिकल होगा हमारे पास, वो क्या है, वो भी इस तरह से घूमेगा। तो भाई पार्टिकल ऐसे सीधा सीधा तो बहुत कम आएंगे, या तो ये स्लो हो जाए तो अलग बात है। तो मान लो इसका साइज ये है, इसका साइज क्या है एक्चुअल में, ये होना चाहिए था, मतलब इतना बड़ा पार्टिकल आना चाहिए था, बट क्योंकि ये टेंजेंशियल तिरछा आ रहा है, तो बेटा देखो तिरछा आने के लिए इसको कुछ ऐसा, तिरछा आने के लिए है ना, तिरछा जब इसको क्रॉस करना है तो ये पार्टिकल का साइज क्या हो गया, छोटा हो गया, क्योंकि तिरछा निकलना है इसको। बात समझ में आई, तिरछा निकलने में इसका साइज क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। ये हो गया टेंजेंशियल। टेंजेंट पता है ना, एक सर्कल और सर्कल को टच करती हुई लाइन होती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टेंजेंट बोलते हैं। याद आया, वहीं से वर्ड आया टेंजेंशियल, क्योंकि यहाँ तिरछे पार्टिकल निकलते हैं तो इसलिए पार्टिकल का साइज छोटा हो जाता है। बात क्लियर होगी। तो यहां पर जो ये लाइन लिखी हुई है, due to tangential exit, tangential exit की वजह से size of particle is considerably smaller, काफी ज्यादा छोटा हो जाता है, and the aperture of the screen then the aperture of the screen, screen का जो अपर्चर है उसके मुकाबले में भी काफी छोटा पार्टिकल बाहर निकल के गिरता है। The hammer act as a centrifugal fan. अब जो हैमर लगातार घूम रहे हैं, ये एक सेंट्रीफ्यूगल फैन, धक्का मार रहे हैं हवा को बाहर, ठीक है, फैन की तरह चल रहे हैं, so that a large amount of air is drawn through the mill. काफी ज्यादा अमाउंट में इधर से एक तरह से हवा निकलती रहती है, एक तरह से हवा आती रहती है, तो हवा का पास बना रहता है। In most cases this is sufficient to counteract the heat generated during the milling. तो अगर क्वेश्चन कहीं पूछ ले तुमसे वाइवा में आ जाए कि बताओ भैया इसमें हमारे पास कोई सिस्टम तो लगा नहीं है, तो इसमें हीट कैसे बाहर निकलती है, वो जो अपने आप हैमर घूम रहे हैं ना, वो एक तरह से पंखे का भी काम कर रहे हैं, एक तरह से काफी तेज घूम रहे हैं, आठ हजार पंद्रह हजार, आठ हजार से लेकर के पंद्रह हजार रिवोल्यूशन पर मिनट कर रहे हैं ये। तो एक तरफ से ये हवा जाती जा रही है और एक तरफ से हवा आती रहती है, तो ये ठंडा बना रहता है, ठीक है। अब देखो ये इंपॉर्टेंट है, the fineness of product can be regulated by, कितना फाइन प्रोडक्ट आएगा, कितना महीन प्रोडक्ट आएगा, रोटर की स्पीड। अब देखो जितना तेज घूमेगा उतना ही लंबा कट मारेगा, जितना लंबा कट मारेगा उतना पतला पार्टिकल बाहर आएगा, ठीक है। फीड रेट हम कितना जल्दी जल्दी डाल रहे हैं, जितना जल्दी डालेंगे तो पंखा क्या होगा, जब बहुत ज्यादा भर देंगे तो उसकी रफ्तार नहीं हो पाएगी ज्यादा। Clearance between hammers and grinding plates, ठीक है। अब clearance between the hammers and grinding plate, जो ग्राइंडिंग प्लेट है, ठीक है ना, और उसके बीच में ये, ये दूरी कितनी है, ठीक है, ये, ये वाली दूरी, इसके ऊपर ये फर्क पड़ेगा। Then number and types of hammer, hammer किस टाइप का है, पतला वाला है, चौड़ा वाला है। Size of the discharge opening, screen का साइज क्या है। तो ये वो फैक्टर्स हैं सारे जो रेगुलेट करेंगे कि हमारे पास प्रोडक्ट का जो साइज है, यानी कि जो हमारा स्क्रीन से प्रोडक्ट गिरेगा उसका साइज कितना होगा, वो इन सब चीजों पर डिपेंड करेगा। क्लियर है बातें, सिंपल था, इसका कंस्ट्रक्शन देख लिया हमने, वर्किंग था, वेरी सिंपल। देन एप्लीकेशन, तो एप्लीकेशन हम लोग याद कर लेंगे, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में इस्तेमाल होता है, प्रोसेस ऑफ वेट और ड्राई ग्रेनुलेशन, ग्रेनुलेशन मतलब दानेदार चीज जो बनाते हैं, ठीक है, डिस्पर्स पाउडर मिक्सचर तैयार करने के लिए होता है। It is used in milling pharmaceutical, जहां पिसाई करनी होती है, raw material, herbal medicine and sugar, हर जगह इसका इस्तेमाल है। It is used in powdering of bark, छाल को तोड़ने में, लीफ को तोड़ने में, रूट को तोड़ने में, मतलब नाम ले लोगे हर जगह इसका इस्तेमाल है। It is applied in the milling of active pharmaceutical ingredients, excipient etcetera. मतलब सीधी सी बात है, जो जो चीजें हैं, टैबलेट, ओ, सॉरी, वेट और ड्राई ग्रेनुलेशन हो गया, डिस्पर्स पाउडर हो गया, raw material, herbal medicine, roots, leaves, bark, ठीक है, फार्मास्यूटिकल एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, एक्सिपिएंट, सबकी पिसाई करते हैं ये, ठीक है ना, सबको पीसेंगे ये, ठीक है। तो इनको नाम याद रख लेंगे, यहीं पे चार पांच छह लिख देंगे कि इन सब जगह इनका इस्तेमाल होता है, इनको तोड़ने में, इनका साइज को रिड्यूस करने के लिए हम लोग hammer mill का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है बातें, यहां तक बात क्लियर है? देन अपने पास क्या आ जाएगा, ball mill. क्लियर है? यहां तक अगर किसी को डाउट है तो वीडियो को पॉज करें, वापस बैक जाएं, एक बार फिर देखें। जरूरी नहीं है कि पूरा लेक्चर एक ही बार में देख लें, ठीक है ना। ball mill को पॉज करके छोड़ दो, आधे एक घंटे बाद देख लेना, लेकिन <coughs> देखना, ठीक है ना। तो अभी चाहो तो अगर पुराना वाला क्लियर होगा तो अच्छी बात है, फटाफट इसको हम लोग खत्म करते हैं फिर।
आ जाओ, अब क्या कह रहा है, ball mill. Ball mill का प्रिंसिपल जैसे मैंने बताया था, तो यहाँ पे देखो दिखा देता हूं मैं, अगर यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर है, देखो ball mill के अंदर क्या होता है, सीधी सी बात है, ऐसी ये बॉल्स होती हैं, है ना, और ये इस तरह से ना बीच में ये गोल गोल घूम रहा है, ये ये क्या कर रहा है, गोल गोल घूम रहा है, इसके बीच में ना पार्टिकल्स हैं, इसके बीच में क्या है, पार्टिकल्स हैं। अब अगर इसकी स्पीड बहुत धीमी रहेगी तो धीमे धीमे रहेंगे पार्टिकल, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ऐसे करके रगड़ते रहेंगे, तो यहां पर क्या होगा, एट्रीशन बहुत ज्यादा हो जाएगा, है ना, बॉल ही आपस में रगड़ रही है। बहुत तेज चलेगा तो सारी बॉल किनारे पे हो जाएंगी, ठीक है, कुछ खास फायदा नहीं होगी। एक खास स्पीड होती है कि बॉल लगभग जाकर के जस्ट डायमेट्रिकली अपोजिट, डायमीटर का अपोजिट होता है। जब ये बॉल ऐसे गिरेगी तो क्या करेगी, इंपैक्ट क्रिएट करती है, यानी कि जैसे कि अपना hammer mill की तरह होता है। और इनके बीच में जो रहेगा, यहां पर क्या हो रहा है, घर्षण होगा, एक के ऊपर एक के ऊपर एक बॉल चढ़ती हुई जा रही है, एक के ऊपर एक, ठीक है। तो यहां पर जो होगा वो क्या होगा, एट्रीशन होगा, ठीक है। तो बॉल कुछ इस तरह से रहती है, सीधी सी बात समझ लो कि एक चैम्बर ले लिया, उसके अंदर बॉल डाल दी है और उसको घुमा दिया, ठीक है। अभी देखते हैं, तो एट्रीशन लो स्पीड पे काम नहीं करेगा, हाई स्पीड पे काम नहीं करेगा, नॉर्मल स्पीड होती है, एक आइडियल स्पीड होती है जिस पर इंपैक्ट और एट्रीशन दोनों आते हैं, ठीक है। तो आओ यहां पर डायग्राम से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं इसको। तो देखो कुछ इस टाइप से ये रहता है हमारे पास, ठीक है। ये चैम्बर रहेगा, इसके अंदर ये बॉल्स भरी हुई हैं, ठीक है ना। ये जब गोल गोल घूमेगा तो इसके अंदर मेटेलिक बॉल्स होती हैं, आपस में टकराती हैं, जो भी चीज अंदर होती है चूरा बन जाता है। क्लियर है बातें? ओके। तो प्रिंसिपल क्या है, the ball mill work on the principle of principle of impact between the rapidly moving balls. दो बॉल के बीच में इंपैक्ट, ध्यान रखना। hammer mill में क्या था, गिरता हुआ पाउडर, वो जो फीड था और हैमर था, उनके बीच में इंपैक्ट था। यहां पर इंपैक्ट हो रहा है between the rapidly moving ball, between two balls and the powder material, ठीक है, और जो पाउडर मटेरियल है उसके साथ भी हो रहा है। Both enclosed in a hollow cylinder. At low speed the ball roll over each other, attrition will be predominant. Low speed में क्या होगा, बॉल एक दूसरे के ऊपर रोल करेगी और एट्रिशन प्रीडोमिनेट कर जाएगा, मोड ऑफ एक्शन हो जाएगा। Thus in ball mill impact और एट्रिशन और both are responsible for size reduction, ठीक है ना। तो यहां पर क्या है, इंपैक्ट, यानी कि लो स्पीड पे क्या हो रहा है, एट्रिशन प्रीडोमिनेट, प्रीडोमिनेट मतलब ज्यादा मात्रा में एट्रिशन होगा, हाई स्पीड रहेगा थोड़ा सा तो ज्यादा मात्रा में क्या रहेगा, इंपैक्ट पड़ेगा। तो हम एक ऐसी स्पीड सेट करते हैं जहां पे इंपैक्ट और एट्रिशन दोनों आएगा, ठीक है ना। ये कलर इसे भी हो गया, <coughs> उससे फर्क नहीं पड़ रहा। तो ध्यान रखेंगे, किसी को लाइन लिखने में दिक्कत है सीधा लिखो प्रिंसिपल क्या है, इंपैक्ट और एट्रिशन और बोथ, ये इसका प्रिंसिपल आ जाएगा। कंस्ट्रक्शन में देख लेंगे हम लोग।
सिंपल समझ लो इसको ऐसे खुद से लिखने के लिए। एक सिलेंडर होता है, उसका ये एक्सिस होता है, अपनी एक्सिस पे गोल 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 घूमता है, उसके अंदर बॉल होते हैं, बॉल एक दूसरे टकराते हैं, घर्षण होता है, चोट लगती है और पाउडर छोटे होते रहते हैं। एक तरफ यहाँ पर क्या लगा हुआ है, छलनी लगी हुई है, उस साइज के यहाँ पाउडर निकलता जा रहा है। कुछ बहुत क्या कहते हैं वैसे पार्टिकल्स होते हैं जो अलग टाइप के रहते हैं, गंदगी सी होती है, वो दूसरी साइड से निकलती रहती है। मेन चीज यहाँ छलनी लगी हुई है, जिससे क्या है कि पाउडर निकलता जा रहा है और कई बार होता है मोटे मोटे पार्टिकल आगे की तरफ होते हैं तो वो यहाँ से आगे से निकल जाते हैं और यहाँ पे हम लोग अपना कलेक्ट करते रहते हैं। सिंपल इसका वर्किंग आ जाएगा। तो अब आओ बात करें इसकी कंस्ट्रक्शन की। तो कह रहा है वेट और dry ball mill grinding machine consist of following parts. Feeding part, feed जहां से खाना खिलाया जाएगा इसको, खाना मतलब जहां से बड़े बड़े पार्टिकल डाले जाएंगे। डिस्चार्जिंग पार्ट, जहां से डिस्चार्ज मेन हमारा जो प्रोडक्ट पिस करके बाहर आ गया उसे निकालेंगे। Turning and driving part gear है ना, जो इसको टर्न करेगा, रोटेट कराएगा। मोटर हो सकती है, कोई मोटर यहाँ पे सेट कर रखी होगी जो इसे रोटेट करवाएगी। एंड रोटेटिंग बॉल्स, और इसके अंदर क्या है ये रोटेटिंग बॉल्स। तो ये इसके मेन चार पार्ट होते हैं। Consist of a hollow cylindrical shell rotating about its axis. एक हॉलो सिलेंड्रिकल शेल होता है जो अपनी एक्सिस, इसकी एक्सिस ये रही, इसी के अराउंड ऐसे ऐसे गोल गोल घूमेगा, ठीक है। Okay, the axis of the shell may be horizontal और एट सम एंगल। ऐसा हो सकता है कि बिल्कुल हॉरिजॉन्टल रहे या हल्का सा ऐसे तिरछा भी हो सकता है, ठीक है, उससे फर्क नहीं पड़ता। द मतलब अलग अलग टाइप का अलग रहता है करके। It is partially filled with ball, partially आधा लगभग बॉल से भरा हुआ रहता है। These balls grinding material made up of chrome steel. ये जो बॉल्स होती हैं किसकी बनी हुई होती हैं, क्रोम स्टील की बनी होती है, स्टेनलेस स्टील, जो बिल्कुल भी रिएक्ट वगैरह नहीं करेंगे किसी से। The inner surface of the hollow cylinder is lined with resistant material such as manganese steel और रबड़। जो इसके अंदर एक तो बॉल हो गया क्रोम स्टील का, इसके अंदर का जो मटेरियल है ये भी स्टेनलेस स्टील या रेजिस्टिव होना चाहिए मटेरियल, जिससे कि अंदर जो केमिकल है वो इससे या बॉल से रिएक्ट ना करे, ठीक है। The length of mill is approximately equal to its diameter, ठीक है। तो जनरली क्या रहता है, ऐसे लंबा रहता है ये, कई बार ऐसा भी रहता है कि जितना इसकी लंबाई है उतनी उसकी डायमीटर भी रहता है, या जनरली क्या लिखोगे, इसकी जो ये लेंथ है ये थोड़ी ज्यादा रहती है और ये डायमीटर है ये थोड़ा सा कम रहता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसको थोड़ा चेंज कर लोगे, length of mill is approximately, approximately equal to diameter, otherwise बड़ा रहता है ये। बॉल ऑक्यूपाई अबाउट 30 से 50% ऑफ द वॉल्यूम, लगभग 30 से 50% आधा भरा रहता है बॉल से। The diameter of ball is 12 millimetre to 125 millimetre, ball का diameter. The diameter of shell is 3 metre and its length is about 4.25 metre, ठीक है, देख सकते हैं हम लोग लेंथ उसकी ज्यादा है, किसकी, शेल की, जिसके अंदर गोल गोल घूमेगा। The shell is rotated through a drive gear with a speed of 60 to 100 RPM, बहुत तेज नहीं होता यहाँ पर, लगभग 60 से 100 चक्कर लगाता है एक मिनट में, वो ड्रम गोल गोल घूमेगा। क्लियर है बातें?
ओके, अब क्या कह रहा है, वर्किंग पे आ जाए इसकी, ठीक है, किस पे आ जाए, वर्किंग पे। तो कह रहा है वर्किंग मतलब मटेरियल टू बी ग्राइंड, जिसको पीसना है, is fed at an angle 60 degree, से थोड़ा तिरछा 60 डिग्री रहता है इस टाइप से, ठीक है, uh, into the crushing zone and the product is discharge at 30 degree angle. जो प्रोडक्ट रहता है वो जो आगे जाकर के इस तरह से रहेगा, वो हल्का सा 30 डिग्री पे जाके बाहर निकलता है, ठीक है। एंगल सेट कर रखे हैं जिससे कि थोड़ा सा क्या परफेक्शन रहे। The fixed number of balls are introduced and the cylinder is closed. एक फिक्स नंबर ऑफ बॉल डाल देते हैं उसके अंदर, सिलेंडर को बंद कर देते हैं। The mill is allowed to rotate, mill को फिर घूमने दिया जाता है on its longitudinal axis. Longitudinal axis, उसकी जो लॉन्गिट्यूडनल होता है लंबाई में, उसी के अराउंड ऐसे गोल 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 उसे घुमाते हैं। The speed of rotation is very important at low speed, speed बहुत जरूरी है। लो स्पीड पे the ball roll over each other and attrition will be predominate, याद रखेंगे। लो स्पीड पे एट्रिशन बहुत ज्यादा होगी, एक के ऊपर एक होगी, बॉल ऐसे धमधम तो गिरेगी नहीं, है ना, बॉल ऐसे हल्का धीमे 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 चल रहा है तो बॉल एक के ऊपर एक के ऊपर एक आती रहेगी, ठीक है, तो एट्रिशन बहुत ज्यादा होगा। As the shell rotate, the balls are lifted up to the rising side of the shell and they cascade down from near the top of the shell. ठीक है, अब एज द शेल रोटेट, एक नॉर्मल स्पीड पे यहां पे लिखेंगे at normal speed, at normal speed the shell rotate, the balls are lifted up on the rising side. Ball उठेगी राइजिंग साइड पे ऑफ द शेल, शेल ये शेल है हमारे पास, यानी कि ड्रम को शेल बोला गया है, ठीक है ना, सिलेंडर को। And they cascade down from near the top of the shell. Cascade down, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक, टक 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 करके गिरती चली जाएँगी। The solid particle in between balls are ground, grind का सेकंड फॉर्म, ग्राइंड का सेकंड फॉर्म ग्राउंड, पिस जाएँगी and reduced in size by impact, और साइज उनका छोटा हो जाएगा जब उनके ऊपर इंपैक्ट होने की मार पड़ेगी। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। तो इसको चाहो तो अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, ठीक है, तीन चार पॉइंट बना करके, जरूरी नहीं जो मैंने लिखे बिल्कुल वैसा ही लिखो, जो तुम्हारे दिमाग में कॉन्सेप्ट सेट हो गया कि अच्छा ऐसे ऐसे हो रहा है, हाई स्पीड में ऐसा होगा, नॉर्मल में ऐसा आएगा, दोनों टाइप के प्रोसेस बता देनी है, एट्रिशन और इंपैक्ट का दोनों का बता दोगे और वर्किंग पूरी हो जाएगी। Application, a size of 5 to 100 millimetre और लेस इज ऑब्टेन। हमें जहां जहां पर 5 से लेकर 100 मिलीमीटर या उससे कम साइज की चीजें चाहिए होती हैं, हम इसका इस्तेमाल करते हैं। Ophthalmic and parenteral products can be produced, ophthalmic parenteral products बनाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। मेटेलिक पाउडर पीसने के लिए, कार्बन कोल को पीसने के लिए, फॉस्फेट रॉक को पीसने के लिए, जिप्सम को ग्राइंडिंग के लिए, लाइम स्टोन मिलिंग के लिए, सीमेंट प्रोसेसिंग, फर्टिलाइजर, सिलिकेट, है ना, तमाम चीजें हैं जहां हम, ठीक है, बॉल मिल का क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है बातें?
ओके, तो ये था अपना मस्त वाला लेक्चर। उम्मीद है दोनों पार्ट size reduction, बॉल और हैमर में अच्छे समझ में आए होंगे, ठीक है ना। और कुछ नहीं है, ये वाला चैप्टर बड़ा इजी है, इसमें कुछ टाइप की मशीन्स वगैरह दे रखी है, बस एक बार दिमाग में अच्छे से इमेजिन करके सोच लेना है बस। वर्किंग प्रिंसिपल इंपैक्ट टाइट्रेशन बड़ा सिंपल है, ठीक है ना, और बस उसको फिर लिख करके आ जाना है, ठीक है। और फिर बता दूं मैं, बच्चा अभी भी स्टिल कंफ्यूज है, मैं बोल के दे रहा हूं, मेरे पास जितने भी यूट्यूब पे लेक्चर हैं सबके नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होता है। वीडियो के नीचे जाओगे वहां नीचे डिस्क्रिप्शन होता है, क्लिक करोगे तो खुल जाएगा, ठीक है ना, वहां दिया होता है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है भाई मुझे कॉल कर लो, है ना, डायरेक्ट कॉल कर ले मेरे को, ठीक है। और ये अपना ऐप है ही, काफी सारे बच्चे इससे फायदा उठा रहे हैं, आप भी इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है ना, और अपनी तैयारी में जबरदस्त इजाफा ला सकते हैं, ठीक है। तो पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो। All the best.